हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, कार्बन डेटिंग से किसकी आयु का निर्धारण होता है? इसका सही आंसर है कार्बन डेटिंग से जीवाश्म की आयु का निर्धारण होता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष की गई? इसका सही आंसर है भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण की स्थापना 1955 ईस्वी में की गई। अगला क्वेश्चन है, हरित लवक में कौन सा धातु आयन पाया जाता है? इसका सही आंसर है हरित लवक में मैग्नीशियम पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने अमृतसर नगर की स्थापना की? इसका सही आंसर है गुरु अमरदास ने अमृतसर नगर की स्थापना की। अगला क्वेश्चन है, रचनाकार स्टैनली का मुख्य कॉमिक पात्र कौन है? इसका सही आंसर है रचनाकार स्टैनली का मुख्य कॉमिक पात्र स्पाइडरमैन है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल श्रम शक्ति का कितना प्रतिशत भाग असंगठित क्षेत्र में ही कार्यरत है? इसका सही आंसर है भारत में कुल चौरानवे प्रतिशत से अधिक भाग असंगठित क्षेत्र में ही कार्यरत है। अगला क्वेश्चन है, किस आंदोलन के दौरान सबसे बड़ा कृषक छापामार युद्ध देखने को मिला? इसका सही आंसर है तेलंगाना आंदोलन के दौरान सबसे बड़ा कृषक छापामार युद्ध देखने को मिला। अगला क्वेश्चन है, वह लोकसभा स्पीकर कौन थे जो बाद में भारत के राष्ट्रपति हुए? इसका सही आंसर है नीलम संजीव रेड्डी बाद में भारत के राष्ट्रपति हुए। अगला क्वेश्चन है, धातु के प्रकाशीय गुणों के अध्ययन करने में किसका उपयोग किया जाता है? इसका सही आंसर है धातु के प्रकाशीय गुणों के अध्ययन करने में पोलराइड का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वन डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होगी? इसका सही आंसर है वन डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होगी। अगला क्वेश्चन है, परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? इसका सही आंसर है परमाणु शक्ति संयंत्र विखंडन सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? इसका सही आंसर है बहादुर शाह द्वितीय अंतिम मुगल बादशाह था। अगला क्वेश्चन है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है?
इसका सही आंसर है किंग कोबरा घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप है। अगला क्वेश्चन है प्रथम पंचवर्षीय योजना में कितने रुपए व्यय करने की व्यवस्था की गई थी? इसका सही आंसर है प्रथम पंचवर्षीय योजना में 2378 करोड़ रुपए व्यय करने की व्यवस्था की गई थी। अगला क्वेश्चन है, भारत में टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई? इसका सही आंसर है भारत में टेलीविज़न की शुरुआत 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को हुई। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर में विधान परिषद के सदस्यों की संख्या कितनी है? इसका सही आंसर है जम्मू कश्मीर में विधान परिषद के सदस्यों की संख्या 36 है। अगला क्वेश्चन है, सिख धर्म की स्थापना किसने की? इसका सही आंसर है गुरु नानक ने सिख धर्म की स्थापना की। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस प्रधानमंत्री ने पाकिस्तान पहुंचने हेतु बस से यात्रा की थी? इसका सही आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी ने पाकिस्तान पहुंचने हेतु बस से यात्रा किए थे। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? इसका सही आंसर है प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत जल है। अगला क्वेश्चन है, किस देश की दो तिहाई जनसंख्या दक्षिणी पूर्वी भाग में रहती है? इसका सही आंसर है कनाडा की दो तिहाई जनसंख्या दक्षिणी पूर्वी भाग में रहती है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।